तो हे गाइज गूर्मॉर्णिंग यह है दोस्तों हमारा कैबिन का जो की एक आरजीवी कैबिन है यह दोस्तों एंटेक का ICE 138 ठीक है तो इसको हम लोग करते हैं अन्बॉक्सिंग टंटना काँ फस रहा है कि यह कहीं में फस राये थी यह निकल जा भाई यह निकल गया ओ वाओ तो गाइज यह है हमारा कैबिनेट जो की एंटेक e-sports के तरफ से आया हुआ है एक आरजीवी कैबिनेट है यह इसका पुरा पैकिंग है आई थिंग दोस्तों इसका पुरा कवर प्लास्टिक के तरफ से प्लास्टिक के दिया हुआ है यह होगा सिधा सो गैस यह है पुरा ग्लास और दोस्तों यहां आपको सामने आपको मिलता है आई एनटी प्लास्ट का ब्रैंडिंग और यहां से लिखे यहां तक आपको मिलता है पूरा और ग्लाइटिंग अज ऊपर में यहां प आपको मिलता है पावर बटन रिस्टर्ट का उन्डलेट्ट ऐ है आपको मिलता है यूइज-ब-3.0 एं-ड-ब-3 पॉर्ट यहां आप इस 120 mm का एक यहां पर ठीक है और दोस्तो यहां पर यहां पर जो बैक है इसका बैक वाला फेन में यह फेन को मैं रिमूब करूँगा और यहां भी मैं इसको केबल फेबल और इसके अंदर आएगा SMPS जो कि मैं सेट करने वाला हूं और यहां पर आएगा पुरा मदर बुरकर सिस्टम से पुछ लगा सकते हैं ठीक है यह फैन मैं रिमूब कर दूँगा जो कि एक नोन-RGB फैन है तो गाइस यह है मीट टावर मेरा एक एंड स्पोर्ट के तरफ से इसके पर पीसी बिल्ड होने वाला है तो यह हमारा कैबिन जो कि मैंने आपको दिखा दिया अन्बॉक्सिंग करके तो आई होब कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हुगा फिर मिलते है नेक्स वीडियो में अब गाईज म आटा वाई बाई फिल मिलते हैं नेक्स वीडियो में